असलाम वालेकुम मेरे भाईयों दोस्तों और बुज़र्ग मैं इलियाश शेक आपको स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल आई एल यू इंटर्टेन्मेंट पर और जिस बाइन अभी तक सब्सक्राइब नहीं कि है सब्सक्राइब कर ले और बैल पर टन दो बाड़े त कल है सटड़े की मंडी तो सटड़े की मंडी में क्या माल आता है क्या प्राइस पर रहेगा और क्या कॉंटिटी रहेगी वो प्रॉपर डीटेल देंगे हम आप लोगों को माशाला हमारा काम ही है आप लोगों के लिए जह है कंटीनी वीडियो बनाना और प्रॉपर डीटे की मंडी कट्टू का माल ज्यादा आता है में से आप लोगों को जो है कुछ पालने वाली चीजे भी जो है मिल जाती है तो जो भाई भी इंटरस सकता वही लेना चाहता है मैं आप लोगों को बता दूए यह देखिए 10,000 रुपे का सोज़त बच्चा जो भाग रहा है ठीक है अभी तक सस्क्राइब नहीं किया है भाई सस्क्राइब कर ले विकास महिनत लगती है हमारी यह रेखिए एक एक बखरा माशाएलला आप लोगों को मिल रहा है इसमें थोड़े अच्छे बखरे भी है पाल भी सकते हो सस्क्रा चॉक कर सकते हो ठीक है यह देखिए बड़ा हर जगा कुछ ना कुछ आप लोगों को जो है मिल ही जाएगा विकास देवनार है और यहां एक नसल नहीं आती है मैं आप लोगों को जो है देवनार बखरा मंडी में मिल जाएंगे ठीक है तो फेस्टिवल्स चालू है तो माशाएलला यहां जो है सारे फेस्टिवल्स मना जाते है दिवनार बकरा मंडी में तो चलते चलते इंशाल्ला आप लोग को जब मैं दिखा दूँगा ये रेखिए ठीक है तो जिस किसी भाई ने दर्शन नहीं किया दर्शन ले ले और इंशाल्ला कंटीनूर ने दरेगी मेरी ये देखिए तो माशाएलला दिवनार बकरा मंडी में जो है अलहमदुल्ला हर साल माशाएलला ये फेस्टिवल्स जो है जिस तरह आते हैं सारे फेस्टिवल्स को मना जाता है तो यही हमारे हिंडुस्तान है माशाएलला कि हर एक की जो है इज़त के साथ एहतराम के साथ काम करना ये देख सकते हैं यह कुछ अच्छे पालने लाइक बच्चे में शाइनिंग देखो बच्चे में ठीक है और इंशाललह मैं प्राइजस लास में एक प्रिल-पत्टी का बता देता हूं ठीक है जहां तक का मुझे मालूम पड़ा है यह लटकन देखो बच्चे के में यह बच्चा रहेगा यह बच्चा देगा तो मैं आप लोगों को बता दू बारह हजार रुपे से लेके पच्छीस हजार रुपे तक कि इसके अंदर जानवर आप लोगों को मिल जाएंगे जिस भाई को पसंद आ रहा है लेना है तो आप दिवनार भकरा मंडी आ सकते हैं चिल आगे कं तो माशालला देख सकते हैं आज मुझे कुछ पालने लायक बकरिया और कलेक्शन अच्छा दिख रहा है ठीक है यह देखिए इसमें फीमेल्स भी है कुछ मेल्स भी है पीछे यह देखो फ्रेम देखो यह देखो ठीक है यह बड़े फ्रेम की बकरी है मैं आप लोगों को 용 कषिगे बॉक हो बहुत बहते है ठीक हुब बहुत भी बख्री बकरिये और इसका जब लोग अट्रा हजार लीटा मांग रहें एक क्को máximo दिख़ेगे आप लोग लहें यह देखिए ठीक है अक्षर इसके नहीं चार दाद दाद गिरीवी फीमेज आती है विकाउस फीमेज का जो है रेट मिल जाता है कट्टू में अच्छा ठीक है यह देखे पीछे तक माशाला आगे दिखा दे तो आप लोगों को यह बच्छा देखिए यह देखो बारा हजार उपए इसका मांग रहे लेकिन बच्छा माशाला क्या बहतरी है तो अच्छी चीज भी जो है देवनार बकरा मंडी में आप लोगों को मिल जाएगी भई यह देखो ब्लाक कोगरा यह तो कट्टू का है यह भी कट्टू का है ठीक है बागे कट्टू में से आप लोग क्या सस्ता माल मिल जाता है तो आप लोग शौक कर सकते हो यह देखो बच्छा देखो बारिश की वज़े से कुछ बच्चे जो है इसमें भीग भी गया मैं आप लोग को बता दू ठीक है चलिए आगे कंटीन्यू करता हूँ तो भेड़ जादा आते है विकाज आप भेड़ सस्ते रहते है और मंडी में कट्टू की मंडी में भेड़ जादा बिकते है तो माशालाल लोग आज भी जो है फ्राइडे में भी जो है कुछ जानवल लेने आ जाते है यह देखिए ठी तो अपनी 2024 की कुर्बानियों के लिए लोग माशालाह खटा होना शुरू हो चुके और लोग माशालाह कंटीन्यू देख सकते हैं तो यह साइड भी आप देख सकते हैं ठीक है तो हर कोई अलाव नहीं करता है वीडियो शूट करने दिवनार वकरा मंडी में जहां शूट क बच्चा वी मशाला अच्छा बच्चा है लटकन देखो बच्चा कॉलिटी वाली चीज़ वड़ी चीज़ बच्चा अच्छे में तो उसका जो पन्वरा हजारू के आसकी में तो देवनार में आना पड़ेगा आपको रेट माशालाह निवशिबल हो जाते आप लोग को चीज़े परसंद आना पड़े तो यह पूरा कच्चू का माल है उसमें से आप लोग को पालने वाले जानवर जो है देवनार में साल भर मिलते हैं देखें पिछे देखें क्या कलर है माशालाह बहतरीन कलर का बहतरीन बच्चा यह देखिए शाइनिंग देखो बच्चे मे ठीक है तो अच्छी चीज़ भी देवनार में आप लोग को मिल जाती है यह साइड भी दिखा देता है देख सकते कोटा का बच्च्चा शे हजार उपए कोटा का बच्चे का मांग रहे हैं अब इंशालला मैं आप लोग वे देखिए बच्च्चा देखो इसका प्राइस सब्सक्रاج में देखें हमने पहि're her तो छलता हूं साइड से से कुछ मल अच्छा है वो दिखा देता है तो यह साइड आ वमें यह हैं बच्च्च्च्च बच्चर कलर अच्छा माशहल बच्च्चा बच्चा भी अच्छ है तो रेट भी कभी कभी आप लोग को अच्छे मिल जाते देनार में आप लोग को बता दूँ ठीक है बाग आपको बार्गेनिंग करना होगा यह यह लॉड में सभी माशालला आप में को थोड़े अच्छे दिख रहे ऐस केंपैर तो अधर तो कंपैरिशन तो हम नहीं करते है अभे किसी से मेरा काम है आप लोग को में आप लोग को प्रेजन करना इंशाल लग मैं आप लोग को प्रापर डीटेल के साथ का रिशंत करने की कोशिश करता हूँ आप लोगा समझ में आता है आए यले उंटर्टेन्मेंट का वीडियो क ministry आ शिच में आरे में आरे महने सम ब्लैक बच्च Emmanuelël को बच्छी अच्छी कई सिर्फन पर चेल्षोर कॉत अजो कोषा लॉप तो यह लैक्ता कोटा जंगल सी गाडी आई है जो गाडी आप देख रहे हो तर्श देलां चेल्षोर सब परमाइब पि कुछो आई भी इंटरे सकता है कल है मंडी का दिन सटेड़े की मंडी का दिन तो प्रीज आईए और लेके जो है आप जो है शौक कीजिए तो अलहमदुल्ला मैंने दोनों साइट कवर कर चीए हूँ ठीक है और आप लोग को प्रोपर डीटेल्स जो है वीडियोस के जरीए से अलहमदुल्ला बताने की कोशिश करता हूँ यह देखिए यह पूरा लॉट चेर के खापी के भी माशालला पानी पीने आया है अब यहां से अपने बाडोस में जाएगा ठीक है तो बड़े के भी जानवर की थोड़ी अपडेट डूँ है यह वीडियो में आप लोग को यह देखिए यह पूरा क्या पूरा कट्टू का मालन आप लोग को बता दो मेरा रिकमेंडेशन तो रहेगा नहीं कि इसमें से एक भी जानवर जो है आप लेके पालो ठीक है पूरा भीगा हुआ जानवर कीचड में और यह देवनार है मैं आप लोग को बता दो यहां का भीगा हुआ यहां का भीमार जानवर बचना बता अल्लाह अब बुलिजद के है हाथ में लेकिन बहुत महिनत लगती है माशाला देखते किस तरह गवाल लोग महिनत करते और आप लोग को बता दो कि बड़े के जानवर जो अल्हम्दुला देवनार में इंट्री चालू है ठीक है तो ऐसा कुछ नहीं है कि बड़े का जानवर जो है बंद हो गया है कुछ मंडीज जो है महाराष्ट की बंद है ठीक है तो अल्हम्दुला देवनार चालू है और यहां कोई बीमारी अभी तक तो स्टैंडबाई अवेलेबल नहीं है और जिस किसी भाई को बड़े जानवर चीए फूरा रास्ट का जो है बड़े जानवर अवेलेबल है यहां जो है कुरवानी के अगाश समाहल होता है वे एक शेड पूरा गिर चुका है देखिए ठीकि उपर से अल्लागा इसान कुर्वानी के बाद गिरा था ये ये देगे तो बड़े अलहमदुल्ला जानवर स्टैंडबाइ अविलेबल है तो जो कोई भाई भी आना चाहता है लेना चाहता है तो आप दियोनार बकरा मंडी आ सकते हो यहां भी माशालला जानवर अविलेबल है तो प्लीज ऐसे ही वीडियो के लिए I.L.U. Entertainment को सस्क्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए इंशालला अग मजीर वीडियो बनाते रहेंगे और आप लोगों को शौक कराते रहेंगे तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए दुआउ मयाद रखिए अभी असर पड़ेंगे इंशालला ठीक है चलिए भई अल्ला हाफिस